मंदिरों में माता रानी को चढ़ने वाला प्रसाद व अन्य सामान बेचकर अपना व अपने परिवार का गुजर बसर कर रहे तहबाजारियों का कारोबार इस वर्ष कोरोना की भेंट चढ़ गया है। तहबाजारियों का कहना है कि वे पिछले एक वर्ष से आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहे हैं। यहां तक कि बच्चों के स्कूल की फीस देना भी मुश्किल हो गया है। मजबूरन उन्हें कर्ज लेकर दुकान के लिए सामान खरीदना पड़ा। तहबाजारियों का कहना है कि उन्हें नवरात्रों में अच्छा कारोबार होने की उम्मीद थी, लेकिन सरकार ने नवरात्रों के दौरान मंदिरों में कई तरह की बंदिशें लगा दी, जिससे उनकी सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। प्रशाद विक्रेताओं का कहना है कि कोरोना महामारी के इस दौर में उनका सारा कारोबार चौपट हो गया है, लेकिन प्रदेश सरकार की तरफ से उनकी मदद के लिए एक बार भी नहीं सोचा गया। उन्होंने कहा कि वे कर्ज के बोझ तले दबते जा रहे हैं, ऐसे में सरकार को उनकी मदद के लिए हाथ बढ़ाना चाहिए।
अब तो कोई उम्मीद नहीं जी अब इतना सामान ले आए हुए हाँ जी कर्जा उठा उठा के सामान ले आए ब्याज पे अपने पैसे पकड़े बैंक से उठाए हाँ जी हमारा तो बुरा हाल है बच्चे कैसे पालेंगे भूखे प्यासे बच्चे बैठे कोई सेल नहीं हो रही कुछ नहीं हो रहा एक साल हो गए बंद हुए को। अभी थोड़ा सा चला था तभी बंद कर दिया जी। अब क्या करना बताओ सरकार को हमारे बारे में सोचनी चाहिए। गुजारा क्या बस गुजारा कर्जे ले लेके ही कर रहे हैं। अब यहाँ तो सेल नहीं हो रही यहाँ तो कोई भी नहीं प्रसाद ले रहा। मंदिर में चढ़ ही नहीं रहा कोई भी प्रसाद कुछ भी नहीं चढ़ रहा मंदिर में। प्रसाद तो लेके कुछ भी नहीं जा रहा मंदिर में। थोड़ा हमारे बारे में सरकार को सोचना चाहिए।
इस बार तो पूरा उम्मीद था कि नवरात्रि में काम चलेगा, लेकिन एंड मौके पर आके मना कर गया कि प्रसाद वगैरह कुछ भी नहीं चलेगा। जैसे पहले था मंदिर में बाहर से दर्शन करना, बस ऐसे ही। इस बार तो बहुत ही ज़्यादा समस्या हो गई, स्कूल का बच्चों का फीस भी नहीं दे पाएँगे ना कुछ। पिछली बार भी ऐसे ही हुआ, बच्चों का फीस देना भी मुश्किल हो गया, अब घर का खर्चा चलाना भी बहुत मुश्किल हो गया। अब तो यहाँ पे रोज़ का सौ दो सौ रुपया भी सेल होना बहुत मुश्किल है।
ਉਮੀਦ ਸੀ ਭਾਜੀ ਉਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਨੇ ਕੈਸੇ ਆਪਣਾ ਘਰ ਚਲਾਣਾ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਬਤਾ ਦੇਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇਹ ਇਤਨਾ ਸਮਾਨ ਇਕੱਠਾ ਨਾ ਕਰਦੇ। अब तो ज़्यादा ही कर्जे हेठ आ गए हैं। कोई आए नहीं रहा बंद कर दिया करके कौन आएगा सबको पता सब लोग पढ़े लिखे आ। बच्चे बूढ़े सब गांव शहरों के सबको इस बात का ज्ञान है भाई। हाँ ਇਸ ਵਾਰ ਉਮੀਦ ਸੀ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਇਹ ਤੀਸਰੇ ਨਰਾਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਾਰਕੀਟ ਵਾਲੇ ਪੂਰੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਵਾਲੇ ਕਰਜ਼ੇ ਹੇਠ ਆ ਗਏ कहाँ से देना उल्टा उसी रात मेरे पति को अटैक आ गया मंगलवार ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਨਰਾਤੇ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ।
और बड़ा मुश्किल है लाइफ चलाना ही बड़ा मुश्किल हो गया है। पिछला साल तो हमारा बर्बाद हो ही गया है। अब उम्मीद थी कि ये मंदिर खुलेगा, हमने थोड़ा उधार सामान भी लेके डाला, लेकिन बिल्कुल विपरीत ही हो गया है। कुछ भी नहीं है, माल जैसे पड़ा था जैसे वैसे ही रह गया। अब अगर हमारा छल्ला अंगूठी ये छोटा मोटा सामान कोई लोग घर को ले जाते हैं, इसी से गुजारा हो रहा, नहीं तो बहुत मुश्किल है। अब आने दिनों में बोले कि लॉकडाउन प्रॉपर लग जाएगा, फिर तो और भी मुश्किल हो जाएगी। सरकार से क्या उम्मीद करें? सरकार ने पिछले पिछले साल कुछ नहीं बेनिफिट नहीं दिया, अब क्या क्या उम्मीद कर सके सरकार से? कुछ उम्मीद नहीं है हमारे को सरकार से।